अब ये समझ में नहीं आता है कि ये द्रलोकीनात भगवान की जो वास्तविक कथा है वो क्या है और लकड़हारे ने उलका मुख राजा ने, सादुवैश्य ने, कलावती कन्या ने, मैया ने, जामाता ने, महराज ने जो जो कथा सुनी, वो-वो मूल कथा क्या है, सब ने कथा सुनी, तो ये क्या कथा है? उसी प्रकार आप कहेंगे, कि महराज भक्ति मनी तो आपने पहरा दि, लकिन ये भक्ति मनी है क्या? आज हम इस पर चर्चा करें क्या है? सुनेना मा कहां बिठी कल इनका परश्न भी आया था कि माराश्री आपने भक्ती मणी तो सुना दी लेकिन ये भक्ती मणी को थोड़ा सा ये बताईए कि ये इसको विवहार में कैसे लिया जाए मा बुसंडी रमैन के बहुत दिनों से आगर कर रही थी और मेरे को कठा के अलावा कुछ समझ में नहीं आता है फिर भी बेद पुरान उदद गहन साधू इस दान्त में रमकर हमने सदगरंथों के आश्रे में कुछ मोती निकाले आपके साथ उसको गाया अब सब यही कहते हैं सब कर फल हरी भगती सुहारी सो बिनों नकाव हूँ पारी सब कर फल अर्थाद जितने पुण कर्म आप कर लेंगे उन सारे पुण कर्मों का फल है भगवान की भगती और भगती में न चड़ना है न उतरना है न गिरना है न समलना है मेरे सरकार के श्रमुख बचने पुझपाद गुस्वाम जी की एक बड़ी अलोकिक बात है साब कौन बात किस से कहवानी है ये अदभुत प्रबंधन है बाबा का जिसकी भगती करनी है वो श्री रगुनाज जी ही कहते हैं कैसी है सोलभ सुखद मारग भाई क्या भगती मोरी पुरान शोते काई पुरान कल हम आप गाये थे वेद पुरान भगवत कथा ये सब समुद्रवत है संत लोग इनमे से ही रस प्राप्त करके ऊपर ले जाते हैं और मेघ बन करके पूरी धर्ती पर हरा भरा करने के लिए वरशा कर देते हैं सब आनंदित हो जाते हैं काउन संत क्यों अभी कहा ना सो बिन संत नकाव हो पार यह भगती बिना संत के किसी को प्राप्त ने होती संत वरक्ष नदी यह अपने लिए व्यवहार नहीं करते संत बिटप सरिता गिरी और धर्नी परहित हे तु सबन कर परवत अपने लिए मड़ी नहीं रखते धर्ती अपने लिए कुछ नहीं रखती जो आप डालेंगे हजार गुना दस गुना करके आपको आपस कर लिए इसी प्रकार प्रमात्मा भी अपने पास कुछ नहीं रखता क्यों अरे वो तो भरे भंडार है अब यहां ये बात समझनी है बड़ी सूक्ष्म बात है जब्भी भगवान को समय देने का धन देने का लिज़ता समय आता है तो आदमी मन से कंगाल हो जाता है धन से अभागा हो जाता है और शुभाव से दरिद्र हो जाता है कठो रहे हम आपके बारे में नहीं करें हम अपने बारे में कह रहे हैं जब भी भगवान की भाजी आती है न तो हम कंगले हो जाते हैं एक बार लखनौ के वरिष्ठ पत्रकार अजय मामा जी हमको एसमेस देजेग उसमें प्रश्न था महराजस्री हजार की नोट कब छोटी लगती है कब बड़ी लगती है मामा जी स्वरण है आपको मुझे नहीं दे पाया फिर हमने का मुझे नहीं पता भेजिये तो इन्होंने भेजा और बड़ा अच्छा वदबुत उत्तर है कि बोले हजार की नोट तब बड़ी लगती है जब मंदिर में देना हो हजार की नोट तब छोटी लगती है जब होटल में पेमेंट करना हो अच्छी है ना पंडित जी को दक्षुना देनी हो तो हजार रुब्या का करवा हो पांसो बहुता है बातो हरे बाती है लेकिन जब हम अपने विशय वासनाओं पर उसको उपयोग करते हैं तो हमको लगता है लेकिन द्यान लखिएगा बर्थरी महराज कहते हैं कि भगवान में साधुवरत्ती से मन धन को एक तरफ करिए धन कोई महत्वपण विशय नहीं मन जन और हमारा भाव आंतरिक संकल्प भी तब ही अर्पित होगा जब हमारे पुराकृत पुर्ण अधिक होगे यदि पुराकृत पुर्ण अधिक नहीं है तो न मन भगवान में लगता है न तन भगवान में लगता है कथा में पहुँचे गए पुर्ण नहीं कनवा को खड़ा रखता है हो आँख अपने आप नहीं लगती है प्रमाद घेरता जब हमारा पुर्ण धीरे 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 करकर बढ़ेगा और मैंने बार बार लखनों कता में पुर्ण बढ़े बिना खर्चा का चर्चा किया सबका भल हैरी भक्ती भक्ती क्या सतसंग इससे क्या होगा विवेक जग जाएगा जब विवेक जगेगा तो चित में सुमती और शान्ती रूपी रानियों का आगमन हो जाएगा चित राजा है शान्ती विवेक जगते ही मती सुन्दर हो जाएगी दूसरे की वस्तु देखर लोभने जगेगा दूसरे को तरास देने का मन नहीं करेगा किसी की निंदा हम नहीं करेंगे अपना सामराज्ज रहेगा अपना आनंदर रहेगा परसो आपसे जो कह रहे थे मनुष्य की बुद्धी 35 वर्ष के बाद परिपक्व होती है जब 35 वर्ष का मनुष्य होता है तो कोई विशेश समस्या भी आती है तो उसको टालता है चलो कल विचाब करें शोध है नौजवान की बुद्धी परिपक्व नहीं होती है उसको समय दिया जाए पक ने दीजिए अर जब हनुमान जी महराज को जामंत बाबाने जगाया श्री हनुमान जी ही कहते हैं जब श्री हनुमान जी की ये गती है तो नौजवान की क्या गती होगी नहीं युवान भाई भी जब सतसंग में समाहित होगा समर्पीत होगा उसकी बुद्धी में विवेक जग जाएगा और जब बुद्धी में विवेक जग जाएगा तो किसी भी विवहार के लिए निरणे लेने की उसमें क्षमता का आगमन हो जाता है जब तक सतसंग की प्राप्त कहते हैं ये कथा भागवत आवश्यक क्या है क्यों आवश्यक है इसलिए आवश्यक है बहिया कि बिना कथा सुने बिना सतसंग पाए विवेक नहीं जगता है और कथा बिना इनकी करपा के नहीं मिलती जबरन बुलाना पड़ता है जबरन खीचना पड़ता है हो आप पर कितने करपा है आप तो सुनते रहते हैं अगली कथा बलरामपूर 27 जून से 5 जुलाई ये इसलिए पहले धोड़ा दे दिया है कि मल मास का समय है पुर्शत्म मास में जितने सदकर्म करेंगे वो हमारे भगवान के सिरचरण में जाकर अक्षुन होगा एक नाम का करोड नाम हो जाता है क्योंकि अधिक मास में सारे सदकर्म भगवान की सरणों में चले जाती है हमारे आपको नहीं मिलेगा हमारे आपके और से सब भगवान के चरण में समाही तो हो जाएगा ये कथा पंचकुला की थी लेकिन मैंने का नहीं लखनों में रहेगे पास में भी रहेगा 27 जोन से 5 जुलाई ठाकुर से प्रार्थना के रिए कि इसके पहले हम लोग रामेश्वर हो आएं नहीं तो इसके बाद रामेश्वरम चलना पड़ेगा जुलाई में ही रामेश्वरम का बनाएंगे अभी आपको लाइम में सोचना प्राप्त हो जाएगा प्राप्त हो जाएगा